Hello everyone, welcome back to Aman Ki Baat. हम हाजिर एक और वीडियो में। अब आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं किंग खान यानी कि Shah Rukh Khan, Rajkumar Hirani की डंकी के official box office collections day number three के बारे में। अब एक भी दिन के बारे में बात नहीं हुआ तो तीनों ही दिन के बारे में बात कर लेते हैं और इसी के साथ एक नजर डालेंगे कि आज कैसा कलेक्शन कर रहा है, क्या जंप देखने को मिल रहा है और क्या इसका लाइफ टाइम में क्या हो सकता है, सबके बारे में हम लोग बात करेंगे। एंड ऑल्सो द परसेप्शन कि जो डंकी है वो बहुत अंडर परफॉर्म कर रही है, बहुत कम कमा रही है, क्या ये सही है क्या ये नहीं। अब देखो डंकी का जो कलेक्शंस है, अगर इंडिया नेट देखा जाए तो 74.56 करोड़ हो चुका है, वर्ल्ड वाइड देखा जाए तो 157 करोड़ हो चुका है, राउंड फिगर बता रहे हैं। और ये भी लोगों को इतना कम लग रही है। तीन दिन का कलेक्शन है, बहुत ही रॉक स्टेडी चल रहा है, क्योंकि डे नंबर वन पे 29 करोड़ कमाए थे, 29.2 टू बी एग्जैक्ट। उसके बाद सेकंड डे पे शोज बढ़ना शुरू हुए, सलार रिलीज हुई, बहुत अच्छे खासे शोज जो है सलार के पास गए और उसके बाद जो कलेक्शन निकल के आया ट्वेंटी पॉइंट वन जीरो करोड़, वो भी कम लग रहा है लोगों को। उसके बाद डे नंबर थ्री जो कि कल है, एक पच्चीस परसेंट का जंप देखने को मिला डंकी को एंड इसने कमाए twenty five point two six crore, total हो गया seventy four point five six crore अभी तक का डे नंबर थ्री में। एंड ओवरसीज लगभग उसका ग्रॉस हो जाएगा नब्बे करोड़ और कहीं ना कहीं ओवरसीज से sixty six to sixty seven crore जो है वो कलेक्शन निकल के आया है। अब पोस्ट पैंडेमिक देखा जाए तो किसी भी ड्रामा फिल्म में इतना छोड़ दो, इसके आधा भी कलेक्शन नहीं किया, लेकिन फिर भी ये कलेक्शन हम लोग को बहुत ज्यादा कम लग रहे हैं। क्यों? उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही इंसान जिम्मेदार है, वो है खुद और Shah Rukh Khan. क्योंकि अभी इस साल में एक्सपेक्टेशंस और standard, the bar has been set too high, इतना ज्यादा बार को उठा के यहाँ पे रख दिया है कि अब पाँच सौ करोड़ से नीचे कोई फिल्म मजाक लगता है। कोई फिल्म अगर हिट हो रही है तो वो पाँच सौ करोड़ नहीं कमा रही है तब तक उसका कुछ भी नहीं है, और वर्ल्ड वाइड जब हजार करोड़ नहीं कमा रही है तो कुछ भी नहीं है। मतलब एनिमल ने चित्कार बिजनेस किया, फाड़ दिया मतलब लिटरली। उसके बाद भी लोग बोल रहे हैं यार हजार करोड़ नहीं कमा पाया। This is the standard that has been set by Pathaan and Jawan की इस तरह के कलेक्शन आपको निकाल के देने हैं। और उसके बाद भी मतलब अभी तक एनिमल चल रहा है, बहुत अच्छे ऑक्यूपेंसी से चल रहा है, फिर भी कुछ लोगों को देख रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि यार हजार करोड़ नहीं हुआ, उस तरह का परफॉर्म नहीं किया, किसी ने सोचा नहीं था कि एनिमल इतना कमाएगा, और अब जब कमा रहा है तो फिर हजार करोड़ से नीचे लोगों को हजम नहीं हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ Shah Rukh Khan की वजह से, क्योंकि इतना ज्यादा स्टैंडर्ड जो है वो रेज कर दिया है बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस का कि उससे नीचे हर कुछ मजाक लगता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि जो डंकी के कलेक्शंस निकल के आ रहे हैं वो कहीं से भी बहुत खराब है, बिल्कुल नहीं, बहुत अच्छे कलेक्शन निकल के आ रहे हैं। एंड उसी के साथ साथ क्योंकि क्लैश है, अच्छे खासे शोज भी बटे हैं। कल तो बहुत जगह कैपेसिटी इश्यूज हुए थे मेट्रो सिटीज में, मल्टीप्लेक्सेस में बहुत अच्छा कमा रही है डंकी। एंड आज भी अगर देखा जाए तो स्टार्टिंग जो ओपनिंग हुआ है, मॉर्निंग शो बहुत अच्छे उनतीस तीस परसेंट पे गए, आफ्टरनून शो जो है वो fifty five, fifty six percent पे चल रहा है, और इसी तरह से रहा तो फिर से हम लोग को उनतीस तीस करोड़ के आसपास का कलेक्शन देखने को मिलेगा आज का। कल क्रिसमस है, उसके बाद फिर क्या होता है देखते हैं पूरा वीकेंड किस तरह से सस्टेन करता है, क्योंकि जो जिनको अच्छा लग रहा है उनको काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है, जो बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन था, जो एंटरटेनमेंट फैक्टर जो कि बहुत ज्यादा होता था राजकुमार हिरानी की फिल्म में, ये हम बोले भी थे अपने रिव्यू में कि ये एक अलग राजकुमार हिरानी की फिल्म है, थोड़ी सी थोड़ा सा सेंसिटिव, थोड़ा सा और ज्यादा, थोड़ा सा इमोशनल और वो सब जोन में जाती है, तो इसलिए थोड़ा सा ऑडियंस जो है वो मिक्स रिस्पॉन्स निकल के आ रहा है। तो देखते हैं आगे अगले वीक में किस तरह से ये सस्टेन करती है।
एंड उसी के साथ साथ अगले वीकेंड में फिर से हम लोगों को एक बड़ा वीकेंड देखने को मिलने वाला है। फर्स्ट को जो न्यू ईयर है उस दिन छुट्टी होगा, मंडे है, तो देखते हैं किस तरह से कलेक्शन निकल के आते हैं। एंड I सी कि बहुत अच्छा खासा लाइफ टाइम में होल्ड करके जाने वाला है एंड अच्छा खासा कलेक्शन जो फाइनल जहाँ पे रुकेगी डंकी वो एक अच्छा खासा, बहुत अच्छा खासा कलेक्शन होगा for a drama film. Post pandemic तो हम लोग देख रहे हैं कि किस तरह से वो लोग कमा रहे हैं, तो उस हिसाब से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। वैसे आपका क्या ख्याल है डंकी के कलेक्शंस के बारे में, जरूर बताना कमेंट सेक्शन में, जो भी आपके राय हैं, जो भी आपके थॉट्स हो। एंड वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन दबा देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you for watching.